python Brazil 41 your time starts now चलिए friends सबसे पहले इस code का output देख लेते हैं तो इस code का output है yellow चलिए समझते हैं output कैसे आया इस code को समझने से पहले आप यह समझ लीजिए जो code है यह duck typing का example है जो duck typing होता है यह concept है polymorphism का जो polymorphism होता है ये बताता है कि चाहे जो भी class हो, method हो या कोई भी function हो उसमें जो भी input दिया जाएगा उसी के respectively कोई भी output मिलेगा बतलब इसका एक specific output नहीं होता है जो input दिया जाता उसी हिसाब से output भी मिलता है चली अब समय लेते हैं code work कैसे कर रहा है तो सबसे पहले आप पे apple नाम की एक class बनाए गई फिर इसके बाद color नाम का एक function बना दिया गया फिर इसके बाद print किया गया red अब फिर से class बनाए गई mango नाम की और फिर से इसमें color नाम का एक function बना दिया गया फिर इसके बाद fruit class को call किया गया जिसमें F नाम का parameter पास कर दिया गया जो FAO mango class के call है तो इस वज़ा से mango class जो call हो गई और yellow print होके आ गया तो इस तरह से score का output yellow आ गया अब friends आप यहाँ पे जो fruit नाम का function देख रहा है यही बताता है कि यह जो example यह duck typing का है तो यहाँ पे जो fruit function एक का क्या रही है आईसल में कि हम लोग जो भी class को call कराते हैं उस class में जोभी fruit होता है और उसरूट का जो भी color होता है वही print होके आ जाता है तो जब हमने mango class को call किया था इस function के through तो yellow print होके आ गया था तो अगर हम लोग apple class को call करते तो red print होके आ जाता तो इस तरह से जो duck typing है work करता है आप friends आपको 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 चैनल में जानो प्लेलिस पर क्लिक कर देना है यहाँ पर आपको python series की पूरी प्लेलिस मिल जाएगी साथ ही friends अगर आप चैनल मने हो चैनल सब्सक्राइब कर दें साथ में बैल आइकन को भी प्रस कर दें जिससे आपको ऐसे ही वीडियो की latest notifications मिलती है चलिए मिलते है नेक्स वीडियो में thanks for watching